सो हे गाइस, कैसे हो आप लोग? उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम बात करेंगे Coast Guard के रिजल्ट के बारे में। जिन्होंने भी दोस्तों Navik DB GD and Yantrik का एग्ज़ाम दिया है उन्हों के लिए आज का वीडियो इंपॉर्टेंट रहने वाला है। आज हम आपको बताने वाले हैं आपका रिजल्ट कब आने वाला है और आपके फेज़ टू एग्ज़ाम कब से शुरू हैं। दोस्तों आपके पास कितना टाइम है तैयारी करने के लिए, कब क्या होने वाला है, सभी जानकारी देंगे स्टेप बाय स्टेप। तो अंत तक आप इस वीडियो को देखिए। अभी तक आपने वीडियो लाइक नहीं कराया तो लाइक ज़रूर कर देना, शेयर कर देना। चैनल पर नहीं हो पहली बार आई हो तो छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे है, चैनल सब्सक्राइब कर लेना। अब बात करते हैं दोस्तों हम आपके रिटन एग्ज़ाम के बारे में। दोस्तों आपके रिटन एग्ज़ाम का रिजल्ट कब आएगा, स्टेज वन एग्ज़ाम का। तो देखा जाए तो दोस्तों आपका जो रिजल्ट आने वाला है सही महीने में दोस्तों इसी महीने में आने वाला है। जी हाँ दोस्तों, घुमा फिरा कोई बात नहीं बताएंगे, एकदम क्लियर बताने वाले हैं दोस्तों। इस महीने के लास्ट वीक तक पूरी उम्मीद है कि आईसीजी आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दे। और जो हम आपको बता रहे हैं अपनी तरफ से नहीं बता रहे हैं दोस्तों, जब आपका रिटन एग्ज़ाम होता है, आपका ऑनलाइन एग्ज़ाम ख़त्म होने के ऑलमोस्ट तीस दिन के भीतर यानी कि एक महीने के अंडर आईसीजी आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर देती है। ठीक है, ये कंफर्म अपडेट हम आपको दे रहे हैं। और जैसे कि आप जानते हैं कि दो दिसंबर से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट थे दोस्तों, Navik DB GD and Yantrik के, और तीनों का रिजल्ट दोस्तों एक साथ आएगा। ठीक, तो इस महीने के लास्ट वीक में यानी कि अंतिम सप्ताह में आपका रिजल्ट आने वाला, कमर कस लीजिए। क्योंकि दोस्तों हम इसलिए कह रहे हैं, जब नोटिफिकेशन आया था Coast Guard का तो दोस्तों उसमें भी लोग क्लियर दे रखा है। जैसे कि आप देख सकते हैं आपका स्टेज वन का रिजल्ट कब डिक्लेयर किया जाएगा, विद इन तीस दिन के भीतर, ऑनलाइन एग्जाम खत्म होने के तीस दिन के भीतर दोस्तों अंडर आपका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, आईसीजी डिक्लेयर कर देगी। और बाकी दोस्तों दो तीन बैच आप उठाकर देख लेना, उसमें भी दोस्तों एग्ज़ाम ख़त्म होने के एक महीने के भीतर आपका रिजल्ट आ गया था। ठीक है, तो जो आपका रिजल्ट आएगा स्टेज वन एग्ज़ाम का आने वाला है। तो भाई नीचे कमेंट करके बताइए कि आपका स्कोर कितना आ रहा है। और कटअप को लेकर वीडियो बनाएंगे दोस्तों, इस बार एक्सपेक्टेड कटअप क्या रहने वाली है, कितने नंबर पर आप पास होंगे और सेफ स्कोर क्या रहने वाला, सभी जानकारी हम आपको देंगे। मेरिट दोस्तों इस बार कितने पर जाएगी फर्स्ट दो हज़ार चौबीस वाले बैच की, उस वीडियो को देखना मत भूलना। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपके लिए वीडियो आएगा कटअप को लेकर। बाकी दोस्तों रिजल्ट के बारे में हमने आपको बता दिया है कि आपका जो रिजल्ट आने वाला है इसी महीने के लास्ट वीक में, जो कि महीना चल रहा है दिसंबर के लास्ट वीक में दोस्तों आपका रिजल्ट आ जाएगा। ठीक है, नहीं तो जनवरी के पहले सप्ताह में दोस्तों आपका रिजल्ट आ ही जाएगा, ये तो बात की बात है। लेकिन इस बार Coast Guard दोस्तों पहले रिजल्ट डिक्लेयर करेगी तो ऑलमोस्ट पच्चीस दिन में आपका रिजल्ट आने वाला है। ठीक है, तो इस महीने के लास्ट वीक यानी कि अंतिम सप्ताह में आपका रिजल्ट जब भी आएगा तो सबसे पहले हम आपको बताएंगे, पल पल की अपडेट देंगे। यदि आपने Telegram ग्रुप ज्वाइन नहीं कर रखा है तो ज्वाइनिंग जरूर कर लेना।
Gee Study के नाम से Telegram ग्रुप है, आप Telegram पर जाइए, नहीं तो लिंक आपको नीचे मिल जाएगा, आप ज्वाइन कर लो। दोस्तों पल पल की अपडेट आपको मिलती रहती है। अब आगे बात करते हैं दोस्तों आपके फेज़ टू एग्ज़ाम कब से स्टार्ट हैं। तो देखा जाए तो अगले महीने से दोस्तों आपके फेज़ टू एग्ज़ाम स्टार्ट हैं, ठीक है। स्टेज सेकंड एग्ज़ाम दोस्तों जनवरी में शुरू कर दिए जाएंगे। यदि आपने तैयारी करना स्टार्ट नहीं किया तो स्टार्ट कर देना, क्योंकि जनवरी के मिड से दोस्तों या तो आपके फेज़ टू होने वाले हैं, नहीं तो एंड में कन्फर्म है, ठीक है। तो अभी आपके पास एक सवा महीना है तैयारी करने के लिए पूरा, तो जितना हो सके दौड़ कीजिए, रनिंग कीजिए। सोलह सौ मीटर दौड़ होने वाली आपकी, जो कि आपको सात मिनट में कंप्लीट करनी है और ये पूरा टाइम आपको दिया जाएगा सात मिनट, ठीक है। ऐसा नहीं कि पाँच मिनट आपको मिलनी है, छः मिनट आपको मिलनी है आर्मी के तनियों, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है। कंप्लीट सात मिनट आपको मिलेंगे, जिसमें कि एक दशमलव छः किलोमीटर दौड़ आपको कंप्लीट करनी है, ठीक है। और बीस उठक बैठक होने वाला, दस आपका पुशअप्स होगा, ये आपका पीएफटी में होगा, फिजिकल में होगा। और आपका डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा फेज़ टू एग्ज़ाम में, एंड एक पासिंग टेस्ट आपको देना होगा, ये क्वालिफाई करना होगा, इसके नंबर नहीं जुड़ेंगे, ये देना होगा आपको, ये पासिंग टेस्ट रख दिया है इस बार, ठीक है। और एक आपका दोस्तों एनीटेल मेडिकल होगा, ठीक है, फेज़ टू एग्ज़ाम में। बाकी दोस्तों ये फाइनल मेडिकल नहीं है, फाइनल मेडिकल आपका होगा स्टेज थ्री एग्ज़ाम में, तो ये आपको क्वालिफाई करना है, ठीक। तो ये सब कुछ होगा आपके दोस्तों, पीएफटी होगा आपका स्टेज टू एग्ज़ाम में, ठीक है। फेज़ टू एग्ज़ाम में आपका पीएफटी होने वाला, फिजिकल फिटनेस टेस्ट होगा, डीबी होगा, पासिंग टेस्ट आपको क्वालिफाई करना है और इनिटेल मेडिकल आपका होने वाला है। तो जितना हो सके दोस्तों आप अपने फेज़ टू की तैयारी में लग जाइए, वक्त काफ़ी कम है आपके पास, बाद में हमसे मत कहना। तो इस महीने के लास्ट वीक में दोस्तों आपका रिजल्ट आ जाएगा। यदि लास्ट वीक में आपका रिजल्ट नहीं आता तो आप परेशान मत होना, क्योंकि नोटिफिकेशन में दे रखा है कि ऑनलाइन एग्जाम खत्म होने के विद इन तीस दिन के अंडर, यानी कि एक महीने के अंडर आपका रिजल्ट डिक्लेयर कर दिया जाएगा। मे बी दोस्तों जनवरी के फर्स्ट वीक में आपका रिजल्ट आ ही जाएगा, ठीक है। परेशान मत होना, जब भी आपका रिजल्ट आएगा तो सबसे पहले जानकारी आप तक पहुँचाएंगे। और पूरी उम्मीद है कि दोस्तों इसी महीने में आपका रिजल्ट आ जाएगा लास्ट वीक में, ठीक है। पल पल की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा देना। फिलहाल आज की वीडियो में इतना ही था दोस्तों। जिन्होंने भी एग्ज़ाम दिया है उन तक इस वीडियो पहुंचा देना, शेयर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करते जाना, ठीक है। छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में। आप तैयारी करते रहिए, अपना ख्याल रखो। जय हिंद, जय भारत।